जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके सपने यूट्यूब चैनल Rail Hai To Desh Hai के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े रेलवे स्टेशन के बारे में जिसका नाम है झांसी जंक्शन। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में एक बहुत ही बड़ा रेलवे स्टेशन है और इसकी गिनती भारत में भी होती है। दोस्तों इसके बारे में हम आज आपको ये बताएंगे कि कौन-कौन से जो रेल मार्ग हैं, जो रेल रूट हैं, वो इस रेलवे स्टेशन पर आकर के मिलते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये बहुत ही बड़ा रेलवे स्टेशन है, इसके बारे में सारी संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आते हैं झांसी जंक्शन में। दोस्तों आप लोगों को अभी दिख रहा होगा ये है झांसी जंक्शन। दोस्तों जैसा कि ये उत्तर मध्य रेलवे यानी कि नॉर्थ सेंट्रल रेलवेज़ के अंतर्गत में आता है और इसका हेडक्वार्टर प्रयागराज में स्थित है और ये एक खुद डिवीज़न है। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके रेल रूट के बारे में। सबसे पहले दोस्तों ये जो रू-, रूट आ रहा है इसके बारे में आपको बताता हूँ। ये डबल इलेक्ट्रीफाइड रेलवे रूट है। ये आ रहा है ग्वालियर, ग्वालियर जंक्शन से सीधा आगरा और दिल्ली से, यानी कि ये रेल मार्ग मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, दिल्ली, दिल्ली से फिर मथुरा, मथुरा से फिर आगरा और आगरा से फिर ग्वालियर और फिर ग्वालियर से सीधा झांसी आ रहा है। ये रेल रूट डबल इलेक्ट्रीफाइड है और ये दिल्ली चेन्नई मेन लाइन यानी कि दिल्ली चेन्नई मुख्य लाइन है। अब ये यहाँ से निकलती है, यहाँ से आई दिल्ली की तरफ से और ये यहाँ जा रही है चेन्नई, यानी कि ये रेल मार्ग डबल इलेक्ट्रीफाइड जा रहा है आपका बीना होकर के सीधा भोपाल। ये देखिए दोस्तों, ये है बीना जंक्शन, ये है आपका भोपाल जंक्शन। ठीक है दोस्तों, अब हम वापस से आते हैं अपने झांसी जंक्शन पे। दोस्तों दो रूटों की जानकारी मैंने आपको दे दी, चार रूट आकर के यहाँ मिल रहे हैं। एक रूट ये है, ये आ रहा है ग्वालियर से और ये आ रहा है यहाँ पर भोपाल से। अब जूम करते हैं थोड़ा सा। अब आपको दोस्तों दो रूट और दिख रहे होंगे आपके राइट में। अब इन दोनों रूटों की मैं जानकारी देता हूँ। एक ये रूट आ रहा है ऊपर से, ये आ रहा है आपका उरई से, ये जाता है सीधा कानपुर। आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दोस्तों, ये है कानपुर सेंट्रल, यहाँ से निकलता है और ये रहा उरई, और ये उरई के रास्ते सीधा आपका झांसी जंक्शन आ जाता है। डबल इलेक्ट्रीफाइड रेल रूट अभी पूरी तरीके से नहीं है, लेकिन कुछ डबल इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है। अब बात करते हैं ये वाले रूट के बारे में। ये है इसका चौथा और आखिरी रेलवे रूट। ये दोस्तों जाता है सीधा आपका बांदा या चित्रकूट, आप यहाँ से जा सकते हैं। महोबा जंक्शन से आप दो रूटों का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक रूट जाता है आपको खजुराहो, जो कि अभी डीजल में है सिंगल लाइन, और एक अभी इलेक्ट्रिक लाइन है बांदा तक। दोस्तों यहाँ से भी आप निकल सकते हैं सीधा कानपुर, और ये रेलवे लाइन आपका जाता है सीधा चित्रकूट, और इसके बाद मानिकपुर से आप सीधा सतना जा सकते हैं। दोस्तों वापस आते हैं झांसी जंक्शन पे। दोस्तों ये रहा दोस्तों मैंने आपको अभी बताया, सारे रूटों की जानकारी दी कि ये वाला रूट आता है आपका कानपुर से, ये ऊपर वाला रूट आता है आपका ग्वालियर दिल्ली से, और ये नीचे वाला रूट आपका जाता है भोपाल नागपुर, और ये ये वाला रूट जाता है आपका दोस्तों महोबा बांदा, और इसके बाद चित्रकूट, या आप इससे कानपुर भी जा सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना। ये थी झांसी जंक्शन में सारे रूटों की जानकारी, आपको कैसी लगी और अगला रेलवे स्टेशन कौन सा हो दोस्तों ये भी बताना। मिलते हैं एक और नए वीडियो में किसी और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।